हे गाइस, मेरा नाम है फैजल खान और आप सबका स्वागत है geokhan Geology app के ऊपर। इनवर्टिब्रेट Palaeontology हम स्टार्ट कर चुके थे and today we will deal with the phylum Echinodermata and this is going to be the last phylum of invertebrate Palaeontology. और इसके बाद में या तो माइक्रो Palaeontology स्टार्ट करेंगे या वर्टिब्रेट Palaeontology स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Echinodermata जो फाइलम है ये इंपॉर्टेंट है और इम्पोर्टेंट इसकी इंपॉर्टेंस ही आप इस चीज़ से देख सकते हो कि आप कोई भी एग्ज़ाम देंगे, जैसे इस सेशन में जितने भी एग्ज़ाम्स होंगे, गेट की, नेट की, GSI PRELIMS की, या जो JAM वाले बच्चे हैं तो BHU का एंट्रेंस देंगे, JAM का देंगे, DU का एंट्रेंस देंगे, तो इन सभी एग्जाम्स में से किसी न किसी एक एग्जाम में Echinodermata से क्वेश्चन होगा ही होगा, ठीक है। सब में हो जरूरी नहीं है, लेकिन इनमें से किसी न किसी एक एग्जाम में Echinodermata से क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ये इसकी खासियत है कि हर एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते ही हैं। थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा ट्रिकी भी है, उसको हम डील करते हैं धीरे धीरे। देखो Echinodermata जो फाइलम है ना, एक आपने कॉर्डेटा फाइलम भी पढ़ा होगा, ठीक है। जब वर्टिब्रेट Palaeontology अपन पढ़ेंगे तो वहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा कि why we are not considering the Echinodermata as a vertebrate, ठीक है। और जो हेमिकॉर्डेटा अपन ने पढ़ा था, जिसके अंदर अपन ने ग्रेप्टोलाइट्स पढ़ा था स्पेसिफिकली, इन तीनों के बीच में क्या डिफरेंशिएशन है उसको अपन अलग करेंगे एक दूसरे से और समझने की कोशिश करेंगे कि why we are getting Echinodermata as a separate phylum and Hemichordata and then Chordata, ठीक है। उसको वर्टिब्रेट Palaeontology में डील करेंगे। यहाँ से आप इसको समझने की कोशिश करो कि जब Echinodermata वर्ड का अपन ब्रेकडाउन करते हैं ना, तो अपने को मिलता है स्पाइनी स्किन, ठीक है। Echinos means spiny, spines, derma means skin and eta means characterized by. तो जब अपन एक कोहेरेंट मीनिंग देखने की कोशिश करते हैं तो we will get that all those organisms which are characterized by spiny skin, ठीक है। इसको आपका किस में कंसिडर कर देते हैं, Echinodermata phylum के अंदर, ठीक है। अब इसका जब क्लासिफिकेशन करेंगे तो कई सारी क्लासेज आएंगे, जैसे इकाइनोइडिया है, तो इकाइनोइडिया जब Echinodermata के अंदर जब फर्दर अपन क्लासिफिकेशन करते हैं तब आपको इकाइनोइडिया मिलता है, ठीक है। उसको भी अपन देखेंगे जब Echinodermata के क्लासिफिकेशन को डिस्कस करेंगे। कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं इसकी, तो सबसे पहले grade and body plan discuss कर लेते हैं। जब ग्रेड एंड बॉडी प्लान वाला टॉपिक मैं आपको पढ़ा रहा था उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि Echinodermata के अंदर आपका कौन सा ग्रेड मिलता है जो मोस्ट एडवांस्ड जो है, कौन सा वाला, मेटाजोआ के अंदर जो मोस्ट एडवांस्ड कौन सा है, triploblastic coelomate grade with oligomerous body plan, ठीक है। और इसके जैसे लिविंग रिप्रेजेंटेटिव्स हैं सी अर्किन्स वगैरह, ठीक है। तो जो लिविंग रिप्रेजेंटेटिव है वो भी यही grade and body plan show करेंगे। अब एग्जैक्टली कौन कौन से लिविंग रिप्रेजेंटेटिव है वो मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा, बट ये ध्यान में रखना है कि इसके ग्रेडेड बॉडी प्लान से GSI PRELIMS की जनरल स्टडीज का जो पेपर हुआ था उसके अंदर क्वेश्चन आया था, ठीक है। ठीक है, जो फाइलम मोलस्का अपन ने पढ़ा, ब्रेकियोपोडा जो पढ़ा, उसके अंदर अपन हार्ड पार्ट को क्या बोल रहे थे, सेल बोल रहे थे। लेकिन यहाँ पे Echinodermata के हार्ड पार्ट को अपन क्या बोलेंगे, टेस्ट बोलेंगे, T E S T, test बोलेंगे, ठीक है। और ये एंडोस्केलेटन, जैसे ह्यूमन बींग्स होते हैं एंडोस्केलेटन है, वैसे ही ये भी एंडोस्केलेटन होते हैं, ठीक है। तो कुछ बेसिक डिफरेंस है जिसको अपन वर्टिब्रेट Palaeontology में डिस्कस करेंगे नाउ, और कुछ बेसिक्स देखेंगे। तो सबसे पहला तो मीनिंग समझ में आएगा कि all those organisms which are characterized by spiny skin are considered into the phylum of Echinodermata. And the grade and body plan की बात करेंगे तो triploblastic coelomate grade with oligomerous body plan. And ये इसका जो हार्ड पार्ट है इसको अपन क्या बोलते हैं, टेस्ट। अब ये जो Echinodermata का जो एंडोस्केलेटन है ना, जो हार्ड पार्ट है, वो कई तरह की कैलकेरियस प्लेट से मिलकर के बना होता है, ठीक है। अब एग्जैक्टली इसकी मॉर्फोलॉजी अपन बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में नहीं डिस्कस करेंगे, बस मान के चलो कि ये बहुत सारी कैलकेरियस प्लेट से मिलकर के बना होता है, ठीक है। और इसके अंदर एक बहुत ही डिस्टिंक्ट फीचर देखने को मिलता है जिसको अपन बोलते हैं five ray pentameral pattern. Five ray pentameral pattern का मतलब क्या है कि जो बहुत सारी कैलकेरियस प्लेट से मिलकर के बना हुआ है उसका इस तरह से अरेंजमेंट है कि अपने को एक पांच सितारा जैसा दिखता है, एक सेंटर से पांच सितारे दिखते हैं। जैसे ये होता है ना, आप परकर्सन फिगर वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें दिखता है ना कि एक दो तीन चार पाँच इस तरह से दिखता है। ऐसे ही Echinodermata के अंदर फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न देखने को मिलता है, जो इसका बहुत ही यूनिक फीचर है इसकी मॉर्फोलॉजी का, ठीक है। तो जैसे ये डायग्राम आप देख रहे हैं तो ये फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न है। एक दूसरा डायग्राम है, ये, ये आपका, अ, वेंट्रल व्यू है, ठीक है, और ये आपका डोर्जल व्यू है। अभी अपन डिस्कस करेंगे, जैसे ये प्लेट्स हैं, कुछ आपको बड़े क्वाड्रेंट्स दिख रहे हैं, कुछ आपको छोटे क्वाड्रेंट्स दिख रहे हैं, इनको भी अपन डिस्कस करेंगे कि जेनिटल प्लेट क्या होती है, ओकुलर प्लेट क्या होती है, एम्बुलेक्रल एरिया क्या होता है, इंटर एम्बुलेक्रल एरिया क्या होता है, पेरिस्टोम पेरीप्रोक्ट क्या होता है, एपिकल सिस्टम क्या होता है, एग्जैक्ट इंसर्ट क्या होता है, ये सारी चीज़ें अपन धीरे धीरे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये अभी सिर्फ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स अपन देखने की कोशिश कर रहे हैं। नाउ इसकी मॉर्फोलॉजी का जब मैं आपको फेनेटिक या टाइपोमॉर्फिक, अ, क्लासिफिकेशन स्कीम पढ़ा रहा था Palaeontology में, तो उस जगह उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि water vascular system is very very unique feature of the phylum Echinodermata, ठीक है। और ये मैच द फॉलोइंग वाले जो क्वेश्चंस आते हैं ना, वहाँ पे बहुत बार पूछा जा चुका है। तो वाटर वास्कुलर सिस्टम जो है इसका बहुत ही यूनिक फीचर है। इसका एग्जैक्टली, अ, फंक्शनल मॉर्फोलॉजी क्या है इस वाटर वास्कुलर सिस्टम की और ये एग्जैक्टली काम कैसे करता है, इसके बारे में आपको जानने की जरूरत है नहीं, क्योंकि अपने को पैलेंटोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में पढ़ना है, इसको बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है कि water vascular system is a very very unique feature of this phylum, ठीक है। और ये वाटर वास्कुलर सिस्टम काम क्या आता है इसके, ये काम आता है एक तो इसके लोकोमोशन में और इसके रेस्पिरेशन में, दो बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है, एक तो लोकोमोशन का और एक आपका रेस्पिरेशन का, ठीक है। अब ये लोग, अ, जो वाटर वास्कुलर सिस्टम है ये कौन से प्लेट से किस तरह से जुड़ा हुआ होता है, कौन से प्लेट इसको, अ, एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर और इसके इंटरनल बॉडी से कनेक्ट करने में हेल्प करती है, उसको अपन थोड़ा सा आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न है। इसके अलावा ये, ये पॉइंट तो आएगा ही कि बहुत सारी न्यूमरस कैलकेरियस प्लेट से मिलकर बना होता है। इसका मतलब क्या हो गया कि इसका कंपोजिशन क्या है, कैलकेरियस कंपोजिशन है। तो ये किस तरह के एनवायरनमेंट में रहता होगा, एल्कलाइन एनवायरनमेंट में रहता होगा, ठीक है।
लेकिन अब एल्कलाइन एनवायरनमेंट आपकी वैरायटी ऑफ थिंग्स में मिल सकता है, क्योंकि एल्कलाइन एनवायरनमेंट जो है वो पीएच के ऊपर डिपेंड करता है और पीएच जो है उसको रेगुलेट करने वाले फैक्टर बहुत सारे हैं, ठीक है। तो वो आप वैसे ही केमिकल एनवायरनमेंट में बहुत बार पढ़ चुके हैं, ओशनोग्राफी में भी मैंने उसमें डील किया था, आपके Palaeontology में भी केमिकल एनवायरनमेंट को बहुत डिटेल में डील किया हुआ है, स्टार्टिंग के ही लेक्चर होंगे, दूसरा या तीसरा लेक्चर है, ठीक है। तो ये जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। इसके अलावा जो इसके थोड़े से टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं उनको और डील कर लेते हैं, उसके बाद में अपन आगे बढ़ेंगे। Now we will deal with the some basic morphological aspect of Echinodermata. उससे पहले मैं आपको लिविंग रिप्रेजेंटेटिव के बारे में बता देता हूँ कि इसके कौन-कौन से लिविंग रिप्रेजेंटेटिव हैं। क्यों ज़रूरी है ये बताना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन उन्होंने उठा लिया है, ठीक है। तो जब, जब कभी भी किसी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है ना, तो उस पर्टिकुलर टॉपिक से बाकी की एग्जाम्स में क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है। आपने देखा होगा कभी अगर पेपर, पेपर्स का एनालिसिस किया है तो जब कभी भी कोई फ्रेश टॉपिक से किसी एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना, तो उसके बाद में धीरे-धीरे जितनी भी बड़ी एग्जाम्स होती हैं ना, वो एग्जाम्स भी उन टॉपिक को कवर करना चालू कर देते हैं। एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, बट मोर और लेस टॉपिक वही रहता है और कंसेप्ट थोड़ा सा घुमा फिरा के, लैंग्वेज थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी करके चीज़ वही पूछनी होती है उनको, ठीक है। तो अब इसके जो लिविंग रिप्रेजेंटेटिव जो हैं वो कौन-कौन से हैं, एक आपका सी अर्किन्स है, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे आराम से, ये आपका सी अर्किन्स है जिसको इकाइनोइड्स ही बोलते हैं अपन मेनली। फिर आपका स्टार फिशेस है, ब्रिटल स्टार्स हैं, फिर आपके सी ककम्बर हैं, फिर आपके सी लिलीज हैं, ठीक है। ये सारे के सारे आपके क्या है, लिविंग रिप्रेजेंटेटिव है। इसके अलावा कुछ एक्सटेंट फॉर्म्स भी हैं इकाइनोडर्मेटा की, जैसे कि आपका ब्लास्टोइड्स, सिस्टोइड्स, ये क्या है आपके एक्सटिंक्ट फॉर्म्स हैं, ठीक है। इनको भी अपन डिस्कस करेंगे बाद में, अगर ज़रूरी लगेगा तो अपन इसको कवर कर लेंगे, नहीं तो बस ध्यान में रखना कि ब्लास्टोइड्स और सिस्टोइड्स जो है ये आपके एक्सटिंक्ट फॉर्म्स हैं, ठीक है। अब इसके मॉर्फोलॉजी को डील करने की कोशिश करते हैं। अपन ने इससे जस्ट पहले थोड़ी देर पहले देखा था कि फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न जो है इसके मॉर्फोलॉजी का बहुत ही यूनिक सा फीचर है, ठीक है। ऐसा पैटर्न अपन जैसे माइका में आप जब पढ़ते हैं तो परकशन फिगर जब पढ़ते हैं, ठीक है, चेटोएंसी में मैंने आपको बताया था, एस्टेरिज्म वगैरह में, कुछ मिनरलोजी में आपको याद आ रहा होगा। फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न की वजह से होता क्या है कि इसके अंदर दो तरह की, अ, सिमेट्री डेवलप होती है, या तो रेडियल सिमेट्री शो करेगा या फिर आपका बायलेटरल सिमेट्री शो करेगा, ठीक है। अब रेडियल सिमेट्री तब शो करेगा जब हर डायरेक्शन में उसकी ग्रोथ है वो एक जैसी हो, ठीक है, सर्कुलर आउटलाइन हो उसकी, तो उसको आप बोलते हैं एंडोसाइक्लिक और रेगुलर इकाइनोइड्स। तो ऑल those Echinodermata जो आपके, अ, रेडियल सिमेट्री शो करते हैं उसको आप कहते हैं रेगुलर इकाइनोइड्स और आपको दूसरा नाम बोल सकते हैं एंडोसाइक्लिक, ठीक। इसके अलावा इरेगुलर इकाइनोइड्स वो होंगे जो बायलेटरल सिमेट्री देंगे और इन्हीं को अपन दूसरा नाम क्या दे देते हैं, एक्सोसाइक्लिक, ठीक है। अब अपन ने बोला है कि ये फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न है, रेडियल सिमेट्री बायलेटरल सिमेट्री मिल सकती है, उसके बेसिस पे रेगुलर और इरेगुलर इकाइनोइड्स अपने पास में आ गए। नाउ जो अपने पास में उसके मॉर्फोलॉजिकल एस्पेक्ट होंगे तो उनको अपन थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस करते हैं ताकि आपको ये चीज़ें बेहतर तरीके से समझ में आए, ठीक है। तो इसको मैं कुछ और डिटेल्स में डिस्कस करता हूँ। मैं ये जो लिविंग रिप्रेजेंटेटिव वाला है इसको हटा देता हूँ, वीडियो पॉज करके आराम से नोट्स बना लो इसके, ठीक है। चलो इसको समझने की कोशिश करो आप थोड़ा सा कि जब भी आप इसकी मॉर्फोलॉजी पढ़ते हैं ना तो कुछ टिपिकल नाम आपके सामने आते हैं, जैसे कि peristome, periproct, corona, ambissus, apical system, exsert, insert, आपका ocular plate, genital plates, madreporite plates, Aristotle lantern, perignathic girdle, fasciole, pedicellariae, ठीक है। इसके अलावा एम्बुलेक्रल एरिया, इंटरएम्बुलेक्रल एरिया, ये कुछ इसकी बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो इसको बहुत ही यूनिक सा बनाती है। यहाँ पे मैंने कुछ नाम लिखे हैं, peristome, periproct, ocular, genital rings. अभी सिर्फ इन्हीं को डिस्कस करेंगे, फिर आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पेरीप्रोक्ट और पेरिस्टोम में बेसिक डिफरेंस क्या है, आपके पास में दो साइड्स होती हैं, एक आपकी एंटीरियर साइड है, एक आपका पोस्टीरियर साइड है। एंटीरियर साइड में आपका माउथ लोकेटेड होता है और पोस्टीरियर साइड में एनल अपर्चर होती है। जो एंटीरियर साइड होती है उसको अपन कई बार ओरल साइड भी बोल देते हैं क्योंकि वहाँ पे माउथ प्रेजेंट है। और जो अब एनल अपर्चर वाला पार्ट है जिधर आपकी पोस्टीरियर मार्जिन होगा उसको अपन अबोरल साइड भी बोल देते हैं, ठीक है। और अपने पास में वेंट्रल और डोर्सल भी होते हैं। तो वेंट्रल साइड में लगभग क्या होता है, आपका स्टोमक टुवर्ड्स the stomach होता है और उसी साइड में आपका मोस्ट ऑफ द केसेस में माउथ भी होता है, ठीक है। तो अपन वेंट्रल और डोर्सल व्यू लेकर यहाँ पे चलेंगे और अपन बोलते हैं कि ये बहुत सारी कैलकेरियस प्लेट से मिलकर के बना है, ठीक है। रेडियल और बायलेटरल सिमेट्री शो कर सकता है। तो इसके बेसिस पे दो चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, कि जो इसका माउथ हो वो भी आपके सर्कुलर सब सर्कुलर प्लेट से इनक्लोज्ड हो और जो एनल अपर्चर है वो भी सर्कुलर सब सर्कुलर प्लेट से इनक्लोज्ड हो। तो उस टाइम पे अपन क्या बोलेंगे कि ये मान लो कि मेरा वेंट्रल व्यू है, ठीक है, और ये आपका सर्कुलर सेक्शन है जो आपका अपन टॉप से देख रहे हैं, ठीक है। ऐसे यहाँ पे माउथ प्रेजेंट है मान लो, ठीक है। तो इस माउथ को कुछ कैलकेरियस प्लेट्स जो हैं सर्कुलर और सब सर्कुलर प्लेट जो है इसको इनक्लोज कर रही होंगे, ठीक है। इन्हीं को आप क्या बोलते हैं, पेरिस्टोम बोलते हैं, ठीक है। तो ये पेरिस्टोम क्या है, circular and sub circular plates और rings which are enclosing the mouth, ठीक है। फिर आप बोलते हैं कि डोर्सल व्यू में देख रहे हैं और यहाँ पे एनल अपर्चर है और एनल अपर्चर को भी सर्कुलर और सब सर्कुलर प्लेट्स हैं वो क्या कर रही हैं, इनक्लोज कर रही हैं। तो इन सर्कुलर सब सर्कुलर प्लेट्स जो एनल अपर्चर को इनक्लोज कर रही हैं उनको आप क्या बोलते हैं, पेरीप्रोक्ट। क्या बोलेंगे, पेरीप्रोक्ट। तो आप वेंट्रल व्यू जब देखेंगे तो आपको पेरिस्टोम दिखेगा और जब आप डोर्सल व्यू देखेंगे तो आपको पेरीप्रोक्ट दिखेगा, ठीक है। नाउ अब ये जो कैलकेरियस प्लेट का जो ढांचा है, जो इसकी मॉर्फोलॉजी बनाती है, बहुत सारी न्यूमेरस प्लेट से मिलकर के बना है, फाइव पेंटामेरल पैटर्न इसकी वजह से आता है और बायलेटरल और रेडियल सिमेट्री भी मिल सकती है, रेगुलर इरेगुलर ये डिफाइन कर दिया। माउथ कहाँ है, माउथ को इनक्लोज करने वाली प्लेट्स को क्या बोलते हैं, एनल अपर्चर कहाँ है, एनल अपर्चर की जो इनक्लोज करने वाली प्लेट्स होंगी उनको क्या बोलते हैं, ये चीज़ तो आ, पकड़ में आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी ओक्यूलर जेनिटल रिंग्स लिखी हुई है, ओक्यूलोजेनिटल रिंग्स, ठीक है, शॉर्ट में इसको आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा ढंग से, ठीक है। तो ये बेसिकली अपन ने जो फाइव रे पेंटामेरल पैटर्न जो बनाया था थोड़ी देर पहले, उसी में ही इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं अपन, ठीक है। जैसे मान लो कि मैंने ये एक छोटा सा डायग्राम बनाया, ये वेंट्रल व्यू में है, यहाँ पे आपका माउथ प्रेजेंट है और इसको कुछ कैलकेरियस प्लेट है वो इनक्लोज कर रही हैं जो सर्कुलर सब सर्कुलर हो सकती है मैक्स टू मैक्स। और यहाँ पे क्या हो रही है, आपकी कुछ बड़ी प्लेट्स हैं और कुछ छोटी प्लेट्स हैं, ठीक है। टोटल कितनी है, दस हैं, दस में से पांच छोटी हैं और पांच बड़ी हैं, ठीक है। मैं बना देता हूं इसको एक बार में, एक दो तीन चार पाँच, ये हो गई। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक दो तीन चार पाँच, ये पांच बड़ी प्लेट्स हैं। और फिर ये देखेंगे कि एक दो तीन चार पाँच, ये पांच छोटी प्लेट्स हैं। तो टोटल आपकी कितनी प्लेट्स की रिंग है, दस प्लेट्स की रिंग है। उन दस प्लेट्स में पांच छोटी प्लेट हैं, पांच बड़ी प्लेट्स हैं। तो जो छोटी प्लेट्स होती हैं इनको आप क्या बोलते हैं, ओक्यूलर रिंग्स, ठीक है, या ओक्यूलर प्लेट्स। और जो पांच बड़ी प्लेट्स हैं उनको आप क्या बोलते हैं, जेनिटल प्लेट्स। क्या बोल रहे हैं, जेनिटल प्लेट्स, ठीक है। अब ये जो ओक्यूलर प्लेट है ये भी कितने हैं, पांच है, और ये जेनिटल प्लेट है ये भी कितनी है, पांच है। ये लार्जर है और ये आपकी स्मॉलर है, ठीक है, ये स्मॉलर है। लेकिन एक और बेसिक फंडामेंटल डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। वो डिफरेंस क्या है कि ओक्यूलर प्लेट जो है ये आपकी ट्रायंगुलर होती है, ठीक है, ट्रायंगुलर होती हैं। और ये जो आपकी जेनिटल प्लेट्स है ना, ये आपकी पेंटागोनल हो सकती हैं और पॉलीगोनल हो सकती हैं, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस आपको ध्यान में रखना है। और इसी के बेसिस पे असिस्टेंट जियोलॉजिस्ट के एग्जाम में यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया था उन्होंने, ठीक है। उस क्वेश्चन को भी अपन डिस्कस करेंगे जब प्रीवियस ईयर के पेपर्स को अपन एक साथ सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेकिन आप देख भी सकते हो एक असिस्टेंट जियोलॉजिस्ट के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे ये बेसिक डिफरेंस समझ में आ गया कि ओक्यूलर प्लेट्स हैं वो छोटी प्लेट्स हैं, ट्रायंगुलर हैं, पांच हैं, जेनिटल प्लेट्स पांच हैं, बड़ी प्लेट्स हैं और पेंटागोनल हो सकती हैं, पॉलीगोनल हो सकती हैं, ठीक है। और दोनों को मिलाकर के अपन क्या बोलते हैं, ओक्यूलोजेनिटल रिंग्स, ठीक है। अब जो आपका जिस साइड में पेरिप्रोक्ट है, मतलब जो अबोरल साइड है, जो डोर्सल व्यू की अपन बात करेंगे, तो ये आपका ओक्यूलर जेनिटल रिंग्स मिलकर के एक एपिकल सिस्टम बनाती हैं, ठीक है, एपिकल डिस्क लाइक सिस्टम बनाती हैं इस तरह का, ठीक है, ये एपिकल सिस्टम बनाती हैं। तो ये आपको किधर मिलेगा, सिर्फ डोर्सल व्यू में, जहां पे पेरीप्रोक्ट होगा, जहां पे एनल अपर्चर होगी, वहीं पे आपको एपिकल डिस्क देखने को मिलेगी या एपिकल सिस्टम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये एपिकल सिस्टम वाला पॉइंट ध्यान में रखना। एक बात मैंने बोली है कि ये जो प्लेट्स है ना, ये ओक्यूलोजेनिटल रिंग्स वाली, ये परफोरेटेड होती हैं। परफोरेटेड मतलब छोटे छोटे पोर्स होते हैं उसके ऊपर, ठीक है। तो ये परफोरेशन किस तरह से काम करता है इसमें, दो हेल्प करता है, एक तो विजन में देखने में हेल्प करता है और दूसरा रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। तो ये आपकी जो ओक्यूलोजेनिटल रिंग्स हैं ये दस होंगी, पांच छोटी होंगी, पांच बड़ी होंगी। जो छोटी प्लेट्स हैं वो ट्रायंगुलर शेप में है, जो बड़ी प्लेट्स हैं वो आपकी पेंटागोनल हो सकती हैं, पॉलीगोनल हो सकती हैं। और जो पेरीप्रोक्ट मार्जिन जहाँ पे होगा वहाँ पे ये मिल करके एक सिस्टम बनाएंगे डिस्क शेप का, जिसको आप एपिकल सिस्टम बोलते हैं। एपिकल सिस्टम भी आगे जाकर के क्लासीफाई होता है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। और ये जो आपकी ओक्यूलोजेनिटल रिंग्स जो है ये परफोरेटेड होती हैं, और परफोरेशन जो है वो किस हेल्प, किस तरह से इसकी ऑर्गेनिज्म की हेल्प करता है, एक तो उसको सांस लेने में मदद करता है और दूसरा इसके रिप्रोडक्शन की प्रोसेस में हेल्प करता है। ठीक है, तो इस लेक्चर में यहीं तक रखते हैं, इसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें अपन और इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है।